क्या आप भी ओनलाइन ठगी का शिकार हो चुके हैं क्या आपके बैंक खाते में भी सेंध लग चुकी है क्या आपके डेबिट और प्रेडिक कार्ड पर ओनलाइन फर्सी वाड़ा हो चुका है तो आप घबरानी की कोई बात नहीं है अगर आप पंजाब नाशनल बैंक के ग्रहक है और आपके पास अगर पंजाब नाशनल बैंक का एटियम कार्ड है तो घबरानी की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आपके साथ अगर ठगी होती है तो बैंक आपको आपका पूरा पैसा व अगर आप शिकायत करते हैं तो इसकी जांच के बाद इंशोरेंस कमपनी आपको ठगा हुआ सारा पैसा वापिस कर देगी। बस इसके लिए आपको करना ये होगा कि ठगी का शिकार होने के तुरंद बाद अपनी होम ब्रांच में जाकर मैनेजर को एक लिखिक शिकायत देनी होगी। साथ ही अपना ATM कार्ट भी दिखाना होगा। इसके बाद साइबर थाने में एक शिकायत दर्च करानी होगी और उसकी रिसीविंग लेकर इस कॉपी को बैंक की शाखा में जमा कराना होगा। अगर आपके साथ 50,000 रुपए से कम की ठगी हुई है तो F.I.R. दर्च करानी की ज़रूरत नहीं है। केवल शिकायत की कॉपी से ही आपका काम हो जाएगा लेकिन इससे ज्यादा की ठगी हुई है तो आपको पुलिस में F.I.R. दर्च करानी होगी और इसकी कॉपी को बैंक में जमा कराना होगा। इसके साथ ही बैंक आपको एक इंशोरेंस क्लेम फॉर्म देगा उसे भर कर जमा कराना होगा। इसके बाद मामले की परताल की जाई और परताल में अगर आपकी शिकायच सही पाई जाती है तो इंशोरेंस कमपनी आपको पूरी रकम वापिस कर देगी। आपको बता दे कि इन दिनों ऑनलाइन ठगी के बहुत ज्यादा मामले बढ़ गए हैं। जिसके बाद पंजाब नाशनल बैंक ने फैसला किया है और अपने सारे कार्ट धारुकों का एक लाख रुपे का बीमा करवाया है। वारल किडा न्यूस